hello friends, कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल यशोदा किचन में आपका स्वागत है। आज हम लाए हैं आपके लिए मिर्ची के अचार की recipe और हम ये ऐसे अचार की recipe लाए हैं जो आप तुरंत बना के तुरंत खा सकते हैं और ये मिनटों में बन जाएगा, ज़्यादा वक्त नहीं लेगा ये अचार। तुरंत सब्जी की तरह आप इस अचार को बना के तुरंत खा भी सकते हैं इसको। और मैं गारंटी से कहती हूँ पक्का आप एक रोटी, दो रोटी एक्स्ट्रा इसके साथ खा जाओगे अगर ये अचार आप बनाओगे इस तरीके से। तो इसमें दो मसाले एक्स्ट्रा डालने हैं बस आपको, और कुछ नहीं डालना। जो बाकी के मसाले आप डालते हैं अचार में उसके अलावा दो मसाले जो हैं एक्स्ट्रा डालने हैं, खड़े मसाले। तो फ्रेंड्स चलिए हम देखते हैं मिर्ची का अचार डालना। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने 250 ग्राम मिर्ची ली है और ये तीखी मिर्ची नहीं है। इनको मैंने धो के सुखा के तब इनके डंठल काटे हैं, तोड़े हैं। तो फ्रेंड्स आपको पहले डंठल नहीं तोड़ने हैं, इनके धो के सुखा के उसके बाद इनका डंठल निकालना है। फिर आपको इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में इसको काट लेना है। इसमें मसाला बहुत अच्छे से जाएगा और जो है अंदर मसाला भर जाएगा। आपको चीरने की, लंबा चीरने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरीके से काटिए, दिखने में भी अच्छा लगता है ये अचार और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स और ये बहुत जल्दी भी बन जाता है, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा आपका, मुश्किल से पाँच मिनट भी लगेंगे आपको, ये अचार आपका बनके तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम जो है आपको बताते हैं इसके मसाले कैसे तैयार करने हैं हमको। तो फ्रेंड्स इसके मसाले जो है हमें दो एक्स्ट्रा लेने हैं, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। बाकी मसाले आप किसी भी चीज़ के लिए बनाते होंगे वो मसाले नहीं लेते होंगे आप। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने जो है डेढ़ चम्मच सरसों ली है, हरी सरसों। तो यहाँ पे मैंने हरी वाली सरसों ले ली है डेढ़ चम्मच, क्योंकि हम थोड़ा ही अचार बना रहे हैं तो उसके लिए मसाले भी थोड़े ही लगेंगे। यहाँ पे मैंने एक चम्मच जीरा लिया है, यहाँ मैंने एक चम्मच मेथी ली है, मेथी दाना, और यहाँ पे मैंने एक चम्मच सरसों ली है और मैंने आमचूर लिया है। तो फ्रेंड्स आमचूर भी आपको लेना है जो है मिर्ची के अचार में। आधा चम्मच मैंने कलौंजी ली है और मैंने राई भी ली है एक चम्मच। राई से और आमचूर से खट्टापन अच्छा खासा आएगा आपके अचार में, मिर्ची के अचार में। तो यहाँ मैंने जो एक्स्ट्रा मसाले लिए हैं वो है काली मिर्ची और लौंग। आप चाहें तो इसकी मात्रा बढ़ा भी सकते हैं। अगर आप ज़्यादा अचार बना रहे हैं तो आप इसको जो है लौंग और मिर्ची को जो बढ़ा सकते हैं। अगर आप एक किलो बना रहे हैं तो आपको जो है मिर्ची जो है लेनी है कम से कम पचास साठ दाने ले सकते हैं मिर्ची के। तो यहाँ में मैंने दस से पंद्रह दाने लिए थे मिर्ची के ढाई सौ ग्राम अचार में, और पाँच से छः मैंने लौंग ली थी। तो सर्दी में जो है ये अच्छा भी है और टेस्ट भी इससे बहुत अच्छा आता है अचार में। इसकी खुशबू आती है अचार में बहुत अच्छी खासी लौंग की और काली मिर्ची की। तो यहाँ पे ये सारे मसाले हमने ले लिए हैं। अब इनको हमें भूनना है, तो हमें भून के ही डालना है, इनको कच्चा नहीं डालना है। तो फ्रेंड्स इस अचार को हम लंबे समय तक खा सकते हैं। वैसे तो आप इतना टेस्टी अचार बनता है ये कि लंबे समय तक आप छोड़ोगे नहीं, इसको तुरंत ही आप ख़त्म कर दोगे। एक हफ्ते में, एक हफ्ते से दो हफ्ते के बीच में आप ख़त्म कर दोगे। चाहे आप कितना भी ज़्यादा अचार बनाओ, बहुत टेस्टी अचार लगता है खाने में और बहुत जल्दी भी बन जाता है। तो यहाँ पर हम सारे खड़े मसाले जितने भी हैं सब भून लेंगे। खाली हमने इसमें आमचूर नहीं डाला है, बाकी सारे मसाले हमने इसमें डाल लिए हैं। हम उनको भून लेंगे।
इसको हमें बिल्कुल मीडियम गैस पे भूनना है और इसमें एक अच्छी सी खुशबू आ जानी चाहिए बिल्कुल मीडियम गैस पे, और जलाना नहीं है मसालों को। और हमने इसे पीस लिया है तो हमें हल्का सा दरदरा करना है, बिल्कुल बारीक नहीं करना है, ना मोटा रखना है, हमें दरदरा सा करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ मसाले ऐसे हैं जो सारे एकदम पिस चुके हैं, कुछ मसाले ऐसे हैं जो थोड़े से साबुत रह गए हैं। तो यहाँ पे मैंने तेल बहुत कम लिया है, तो इसमें तेल जो है बहुत कम लगता है अचार में। जैसे हम सब्जी में डालते हैं ऐसे ही तेल ले लीजिए। तो इस तेल को जो है हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। इसकी जो स्मेल होती है, एक धांस सी मारती है, वो ख़त्म हो जाए इसकी, क्योंकि तेल में भी वैसी ही स्मेल स्मेल आती है, फिर जो है अचार में वैसी ही स्मेल आएगी तेल में से। तो इसीलिए हमको इसको पका लेना है तेल को। तो तेल जब अच्छे से पक जाए, इसकी जो धांस होती है वो ख़त्म हो जाए, उसके बाद हमको गैस को ऑफ़ कर देना है। गैस को ऑफ़ करने के बाद ही हमें इसमें मसाले डालने हैं, पहले नहीं डालने। गरम तेल में मसाले नहीं डालने हैं हमको, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो यहाँ पे तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया था और धुआँ छोड़ने लग गया था, तो इसमें से जो धांस थी इसकी वो ख़त्म हो गई थी। अब मैंने जो है गैस को ऑफ़ करने के बाद इसमें तुरंत मैंने खड़े मस जो है पिसे हुए मसाले डाले थे। तो यहाँ मैंने एक चम्मच हल्दी ले ली है, ये छोटी चम्मच हल्दी है, और यहाँ पे मैंने एक चम्मच ली है कश्मीरी लाल मिर्च। तो कश्मीरी लाल मिर्च तीखी नहीं होती है, तो इसको मैंने डाल लिया। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, गैस ऑफ है इस टाइम, लेकिन तेल गर्म है। आपको ऐसे में ही मसाले डालने हैं, ये मसालों को जलाना नहीं है, ना मसालों को ज़्यादा पकाना, बस इस तरीके से इतने गर्म तेल में आपको डाल लेना है। यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर भी, हल्दी सॉरी धनिया पाउडर डाल दिया है, हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल दी है। कश्मीरी लाल मिर्च से कच्चा जो अचार में हमारे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। तो यहाँ पे है मसाले भी हमारे भुन गए हैं। तो अब हम डाल देंगे इसमें अचार मिर्ची। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमने मिर्ची काट के रखी थी हम वो डाल देंगे। तो ये जो मिर्ची है हमें इसको गरम तेल में नहीं डालना है। जब तेल मसालों वाला तेल ही ठंडा हो जाए तभी हमें डालना है। जब ये ये तेल एकदम ठंडा हो जाए, बिल्कुल भी गर्म नहीं रहना चाहिए तेल, क्योंकि हमें मिर्ची को पकाना नहीं है, सिर्फ मसालों में मिलाना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो हमने मिर्ची को पकाना नहीं है, मसालों में जो है मिलाना है बस। तो तेल बिल्कुल ठंडा हो गया था, उसके बाद मैंने मिर्ची डाली थी। अब यहाँ पे हमने जो मसाले तैयार किए थे वो मसाले भी डाल दिए हैं। जो आमचूर था वो भी मैंने इसी मसाले में मिक्स कर लिया था जो हमने खड़े मसाले पीसे थे। यहाँ पे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। तो इसमें नमक थोड़ा सा ज़्यादा डलता है क्योंकि अचार में पता नहीं लगता नमक, तो इसलिए आप आधा चम्मच जो है नमक एक्स्ट्रा डाल के ही चलिए इसमें। और फ्रेंड्स हम जो है मसालों को अच्छे से मिला लेंगे अचार में, मिर्ची के अचार में अच्छी तरह से मसालों को मिलाना है। मिला के आप इसको किसी भी बर्तन में भर सकते हैं या शीशे के जार में या फिर प्लास्टिक के किसी भी जार में भर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें मैं एक चीज़ बताना आपको भूल गई थी, इसमें मैंने तीन से चार चम्मच विनेगर भी डाला था, जो हम चाउमीन वगैरह में इस्तेमाल करते हैं वो वाला, तो उससे भी अच्छा खासा खट्टापन आता है और ये अचार जो है लंबे समय तक चलता भी है। तो फ्रेंड्स हमारा मिनटों में अचार बनके बिल्कुल रेडी है और ज़्यादा वक्त नहीं लगता, आप तुरंत बना के तुरंत खा सकते हैं। इसको जैसे सब्जी बनाते हैं हम पाँच मिनट में, दो तीन मिनट में सब्जी तैयार हो जाती है हमारी सूखी, ऐसे ही ये बन के बिल्कुल रेडी हो जाता है। वैसे अचार आप बनाते हो तो उसमें थोड़ा वक्त लगता है, एक दो घंटे लगते हैं चीरने में, फाड़ने में, भरने में मसाला।
इसमें बिल्कुल भी वक्त नहीं लगेगा और बिल्कुल मसाले इसमें मिक्स हो जाएंगे मिर्ची में। तो हमारे अचार की रेसिपी आपको कैसी लगी? और फ्रेंड्स इससे आप मैं पक्का कहती हूँ दो रोटी एक्स्ट्रा ही खा लोगे, इतना टेस्टी अचार लगता है ये। तो फ्रेंड्स हमारे अचार की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा और जो हमारे चैनल पे नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी ही एक और अच्छी सी वीडियो के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।